कहानी की शुरुआत एक कपल से होती है जो कि हस्बैंड वाइफ होते हैं। हस्बैंड का नाम पायरी होता है, वहीं वाइफ का नाम बेला होता है। दोनों साथ में कहीं जा रहे होते हैं, तभी दोनों में किसी बात को लेकर बहस हो जाती है। अब पायरी बेला को गाड़ी से नीचे उतरने को कहता है, लेकिन बेला उसे मना कर देती है, इसलिए पायरी अपने नौकरों से बेला को उतारने के लिए कहता है। अब पायरी अपने दोनों नौकरों के सहारे बेला को एक पेड़ से बांध देता है, जिसके बाद पायरी उन्हें बेला पर कोड़े बरसाने को कहता है और वो अपने मालिक की बात मानकर उस पर कोड़े भी बरसाने लगते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि नौकर अपने कपड़े उतारते हुए बेला के पास जाता है और उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है, लेकिन यहाँ पर बेला को भी काफी मजा आ रहा होता है। तभी हमें पता चलता है कि वो बस एक सपना देख रही होती है। तभी वहाँ पर उसका हस्बैंड पायरी भी आ जाता है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि इनकी शादी को एक साल हो गए हैं, लेकिन दोनों के बीच में अभी तक एक बार भी ठुकाई वगैरह नहीं हुआ है और वो दोनों आज भी अलग अलग बेड पर सोते हैं। अगले दिन पायरी और बेला पायरी के एक दोस्त से मिलने जाते हैं जिसका नाम हेनरी था और वो भी अपनी वाइफ के साथ आया हुआ था। अब मुलाकात के दौरान बेला देखती है कि हेनरी उसे बुरी तरह से घूर रहा है, यानी कि वो बेला को गंदी नजर से देख रहा था। अब बेला हेनरी की वाइफ के साथ जा रही होती है, तभी बातचीत के दौरान हेनरी की बीवी बेला से एक लड़की के बारे में बताती है कि वो लड़की खूबसूरत और अमीर होने के बावजूद भी अमीर लोगों से ठुकाई करवाती है। ये सब बातें सुनकर बेला को भी काफी मजा आ रहा होता है और जब वो अपने घर पहुंचती है तब वो अपने पति से पूछती है कि क्या उन्होंने कभी किसी अमीर लड़की की ठुकाई करी है, तो पायरी कहता है कि मैंने शादी से पहले बहुत सी लड़कियों की ठुकाई करी है। ये बात सुनकर बेला काफी जेलस हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि बेला टेनिस की प्रैक्टिस के लिए आई हुई थी और यहाँ पर हेनरी भी पहले से ही मौजूद होता है। हेनरी को उसकी पत्नी के द्वारा ये बात पता चल चुका था कि बेला को भी इन सब चीजों में दिलचस्पी है। फिर वो बेला से कहता है कि वो एक जगह के बारे में जानता है जहाँ पर वो भी अमीर लड़कियों की तरह मरवा कर उनके लाइफ स्टाइल को फॉलो कर सकती है। ये सुनकर बेला का मन डोलने लगता है और वो हेनरी के बताए हुए एड्रेस पर चली जाती है। यहाँ पर इसकी मुलाकात एक डीलर मैडम अनीस से होती है। वो बेला को देखकर काफी खुश होती है क्योंकि आज उसे एक नई और खूबसूरत लड़की मिल गई थी। वो बेला को यहाँ के सभी रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में बताती है, लेकिन बेला भी यहाँ कुछ अपने शर्तें रखती है, जैसे वो बस दिन में काम करेगी और शाम को अपने घर चली जाएगी। इतना कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में हम पायरी को बेला के साथ घूमते हुए देखते हैं और यहाँ पर हमें पता चलता है कि पायरी पैसे से डॉक्टर है, लेकिन अपनी नामर्दगी खत्म नहीं कर सकता और आज भी उसे एक पेशेंट को चेक करने जाना था। इसीलिए जब बेला उनसे ठुकाई के लिए कहती है तब वो आज नहीं बोलकर मना कर देता है। तभी बेला मिस अनीस के पास चली जाती है और वो अपना फेक नाम भी रखती है और मैडम अनीस उसे अपने पहले क्लाइंट से मिलवाती है जो कि देखने में काफी मोटा और अमीर होता है और ये आदमी पहले से ही इस काम में माहिर होता है और अभी भी वो दो लड़कियों के साथ होता है। अब मैडम अनीस बेला को उसके साथ सोने को कहती है, पर आज बेला का पहला दिन था इसलिए वो घबरा रही होती है।
इसीलिए मैडम अनीस उसे अपनी बातों में फंसाकर उस अमीर आदमी के साथ सोने के लिए राजी कर लेती है। यहाँ पर बेला को भी काफी मजा आता है और अब बेला को ये सब करते हुए काफी दिन हो जाता है। अब बेला घर पर भी पायरी के साथ सोने का डिसाइड करती है और उसके साथ उसी के बेड पर सो जाती है। अगले दिन जब बेला वहाँ पर जाती है तब वो दो आदमियों को देखती है जो कि यहाँ पर अमीर लड़कियों की खुदाई करने के लिए आते हैं। तभी अचानक से इन दोनों की नजर बेला पर पड़ती है और एक ही पल में दोनों को बेला से प्यार हो जाता है। अब वो दोनों एक दूसरे से बेला के लिए झगड़ने लगते हैं, लेकिन आखिर में मार्शल नाम का लड़का बेला की लेता है। ये भी यहाँ औरों की तरह बेला की जबरदस्त ठुकाई करता है, लेकिन उसे बेला से प्यार हो जाता है। और तो अब बेला को भी अब उसके साथ बहुत मजा आने लगा था, इसलिए वो उससे अब अट्रैक्ट हो चुकी थी। अब दोनों एक दूसरे के सोना बाबू बन चुके थे। तभी बेला का हस्बैंड उसे एक वैकेशन पर ले जाता है, जहाँ पर बेला पायरी के साथ खुश नहीं दिखती है क्योंकि उसे मार्शल की याद आ रही थी। वहीं दूसरी तरफ मार्शल का भी यही हाल था, वो भी अपने बाबू को बहुत मिस कर रहा था। उसे लग रहा था जितनी जल्दी बेला वापस आए उतनी ही जल्दी वो बेला की टांगे उठा सके, इसलिए वो हर बार मैडम अनीस को कॉल करके उसके बारे में पूछता है। और एक दिन उसे पता चलता है कि बेला वापस आ चुकी है, इसलिए वो जल्दी से बेला के पास मिलने के लिए चला जाता है। वो बेला से पूछता है कि वो आखिर कहाँ चली गई थी और वो उसे ये भी बताता है कि वो अब उसे किसी दूसरे के साथ नहीं देख सकता। इतना कहने के बाद दोनों फिर से पलंग तोड़ने लगते हैं। ये सब करने के बाद बेला उससे कहती है कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ और वो कोई और नहीं बल्कि उसका पति पायरी होता है। ये बात सुनकर मार्शल काफी ज्यादा परेशान हो जाता है और वो पायरी को निपटाने की सोचता है। कुछ दिन बाद हम हेनरी को देखते हैं जो कि मैडम अनीस से मिलने के लिए आया था और यहाँ पर वो बेला को देखकर कुछ देर के लिए बुक कर लेता है और उसे रूम में ले जाता है। अब यहाँ पर बेला काफी डर जाती है क्योंकि उसे लगता है कि कहीं हेनरी पायरी को सब चीज बता ना दे, इसलिए वो हेनरी से कहती है कि तुम मेरे साथ कुछ भी कर लो लेकिन ये बात मेरे पति को मत बताना। लेकिन हेनरी आजकल के दोस्तों की तरह नहीं होता है कि मौका मिलते ही वो हेनरी बेला से कहता है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम यहाँ पर काम करने लगोगी, इसलिए अब हेनरी बेला को पसंद नहीं करता है और वो कहता है कि तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है, मैं ये सारी बातें पायरी को नहीं बताऊंगा। इतना कहने के बाद वो बेला को पैसे देकर वहाँ से चला जाता है। तभी बेला हेनरी की बात को सुनकर अपनी गलतियों को महसूस करती है। वो समझ जाती है कि उसने काफी कुछ गलत किया है और अब वो इस काम को छोड़ने की सोचती है, लेकिन मैडम अनीस ऐसा नहीं होने देना चाहती थी, इसलिए वो बेला को अपनी बातों में फंसाने की कोशिश करती है। पर बेला मैडम अनीस की बात को नहीं मानती और वहां से अपने घर चली जाती है। लेकिन बेला को इस बात की खबर नहीं थी कि मार्शल ने अपने दोस्त को इसके पीछे लगा रखा है। फिर उसका दोस्त बेला का पीछा करते हुए उसके घर तक पहुंच जाता है और जाकर मार्शल को सारी जानकारी दे देता है। अब मार्शल बेला का घर पहुंच जाता है, लेकिन उस वक्त बेला का पति घर पर नहीं होता है। तभी मार्शल गुस्से में बेला से कहता है कि वो उसके पति को सब कुछ उसके बारे में बता देगा।
और इसी के साथ वो बेला को एक मौका भी देता है कि अगर वो उसके साथ हर दिन सोएगी तब वो उसके हस्बैंड को नहीं बताएगा। लेकिन बेला मना कर देती है क्योंकि वो खुद ही अपने हस्बैंड को ये सारी बातें बताने वाली थी ताकि वो अपनी गलतियों का सुधार कर सके। मार्शल ये बात सुनकर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और अपने घर जाने लगता है। और जैसे ही मार्शल बाहर जाता है उसके सामने बेला का पति पायरी आ जाता है। मार्शल पायरी को देखते ही उस पर गोली चलाकर वहां से भाग जाता है, लेकिन मार्शल की किस्मत इतनी अच्छी नहीं होती और वो पुलिस के हाथों पकड़ा जाता है। इधर बेला की परेशानी और भी बढ़ जाती है क्योंकि मार्शल के हमले से पायरी पूरी तरह से पैरालाइज हो चुका था। उसका पूरा शरीर अब किसी काम का नहीं था, यहाँ तक कि वो अपनी पत्नी को भी खुश नहीं कर सकता था। लेकिन उसके बावजूद भी बेला अपने पति को चुनती है और उसके साथ रहने लगती है। और इसी तरह से ये कहानी यहीं पर समाप्त।